आप लोग देखते हैं कि हमारे देश में आरक्षण यानी कि Reservation एक ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर आप देखते हैं कि हमेशा विवाद बना रहता है। और अभी हाल ही में आपने देखा होगा 103 बार जो संविधान संशोधन हुआ था 2019 में, जिसके तहत सामान्य वर्ग के लोगों को जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं उन्हें 10% आरक्षण की व्यवस्था की गई थी और उसे भी Supreme Court में चुनौती दी गई थी और Supreme Court ने उसे सही माना। यानी कि आप देखेंगे कि आगे 10% आरक्षण सामान्य वर्ग के जो आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं उन्हें मिलता रहेगा। इसी तरह से आप देखते हैं कि कई राज्य अपने यहाँ आरक्षण बढ़ा रहे हैं और स्थानीय लोगों को नौकरियों में आरक्षण भी दे रहे हैं और इस पर भी एक काफी चर्चा में बना हुआ है। एमपी में आपने मध्य प्रदेश में देखा होगा, अभी हाल ही में एक घटना है झारखंड की। और जिस तरह से आरक्षण बनाने की बात हो रही बढ़ाने की, तो यह 77% के लगभग आप देखिए आरक्षण पहुँच जाएगा। लेकिन आप सभी जानते हैं ऐसा कहा जाता है कि 50% से अधिक नहीं होना चाहिए आरक्षण, कई फैसलों में ये कहा भी गया है। तो उन सब पर हमें बात करनी है। और सबसे पहले आरक्षण की बात करें कि आरक्षण ये होता क्या है और Reservation होता क्या है। आप लोग देखते हैं कि आप लोग Reservation करवाते रहते होंगे ट्रेन, फ्लाइट, बसों में, तो उसी तरह से यानी कि आरक्षित हो जाना। तो आरक्षण की बात करें तो आप देखेंगे कि संविधान का अनुच्छेद अगर आप लोग 46 पढ़ें तो ये प्रावधान करता है कि राज्य समाज के कमजोर वर्गों में शैक्षणिक और आर्थिक हितों, विशेषकर अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों का विशेष ध्यान रखते हुए उन्हें सामाजिक अन्याय और सभी प्रकार के शोषण से संरक्षित रहे। और देखिए जो ओबीसी वर्ग को, पिछड़ा वर्ग को, एसटी एससी वर्ग को जो आरक्षण मिला हुआ है वो आर्थिक आधार पर नहीं मिला है, आर्थिक पिछड़ेपन के कारण नहीं मिला है, वो आप देखिए सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ेपन के कारण उन्हें ये आरक्षण दिया गया है। और आप सभी जानते हैं कि आज भी आप लोग कई घटनाएँ देखते रहते हैं जहाँ भेदभाव होता रहता है। तो आप सोचिए 1947 के पहले क्या स्थिति रही होगी हमारे देश में, जब तो हमारे पास न्यायपालिका नहीं थी और आप देखिए पुलिस व्यवस्था नहीं थी, स्वतंत्र सरकार नहीं थी, तो उन्हीं को मुख्य धारा में लाने के लिए इस तरह के आरक्षण की बात कही गई थी। लेकिन संविधान में स्थायी प्रावधान नहीं है आरक्षण का, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। जैसे आप लोग संविधान का अनुच्छेद 15 पढ़ें, 15(4 पढ़ें तो इसमें आप देखते हैं पदों और सेवाओं में आरक्षण की बात की गई है। और 16 को पढ़ें अगर 4 को, तो आप देखते हैं कि इसमें आप देखें अनुच्छेद 15(4 में शैक्षणिक संस्था में आरक्षण की बात की गई है। वहीं अनुच्छेद 16 को पढ़ें, 16(4 को, तो इसमें पदों और सेवाओं में आरक्षण की बात की गई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और अगर हम लोग एक बार आप लोग झारखंड को देख लीजिए तो आप देखेंगे कि ये हमारा प्यारा भारत दिखाई दे रहा है और ये आपको आर कहाँ झारखंड दिखाई दे रहा है, रांची इसकी राजधानी है। और आपको बता दूं कि ये बिहार से अलग करके बनाया गया था झारखंड राज्य। कब की बात है? 15 नवंबर सन 2000 की बात है। इसकी सीमा बिहार से, उत्तर प्रदेश से और छत्तीसगढ़ से, उड़ीसा से और पश्चिम बंगाल से लगती है। यहाँ आप देखेंगे 15 नवंबर क्या विधानसभा में आपकी विधानसभा में इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छः सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें आपको देखने को मिलेंगी। उन्यासी हज़ार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका झारखंड। और हेमंत सोरेन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और यहाँ के राज्यपाल हैं रमेश बैसो। और एक बात और आपको बता दूं, जितना ये आप देखिए मुद्दा समाज का नहीं है उतना राजनीतिक मुद्दा बन जाता है और राजनीति से प्रेरित ये मुद्दा हो जाता है। तो हाल ही में झारखंड विधानसभा ने पदों और सेवाओं में रिक्तियों का आरक्षण और स्थानीय व्यक्ति विधेयक नामक दो विधेयकों को मंजूरी दी है। अब आप लोगों के मन में एक और सवाल आता है कि ये विधेयक और कानून क्या होता है। तो याद रखिए, देखिए राज्य की अगर हम लोग बात करें तो जब तक विधानसभा में कोई प्रस्ताव रहता है उसे आप लोग विधेयक कहते हैं। जैसे ही उस पर सहमति राज्यपाल की मिलती है वो कानून बन जाता है, राज्यपाल के सिग्नेचर होते हैं वो कानून बन जाता है। इसी तरह से केंद्र में आप देखेंगे राज्यसभा लोकसभा में जब तक कोई प्रस्ताव रहता है उसे आप लोग विधेयक कहते हैं। और जैसे ही आप देखेंगे कि उस पर राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, हस्ताक्षर होते हैं, वो कानून में बदल जाता है। और हालांकि इन विधेयकों का क्रियान्वयन केंद्र सरकार इन्हें संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए संशोधन के बाद किया जा सकेगा। अगर आप देखिए नौवीं अनुसूची में डालती है, इस मुद्दे को डालते हैं इस आरक्षण को, तब तो ठीक है, मिलता रहेगा। और अगर नौवीं अनुसूची में नहीं डाला जाता है तब इस आरक्षण पर मुसीबत खड़ी हो जाएगी। आप लोगों ने मध्य प्रदेश में देखा है, मध्य प्रदेश के अगर आप लोग निवासी होंगे तो आपको मालूम होगा सत्ताईस परसेंट आरक्षण की बात की गई थी ओबीसी वर्ग को, और उसके बाद आप देखिए हाईकोर्ट में कितना लंबा मामला चला और अभी भी चल रहा है वहाँ। झारखंड पदों और सेवाओं में रिक्तियों का आरक्षण संशोधन विधेयक 2022 और इसके माध्यम से आरक्षण का दायरा 77 परसेंट तक बढ़ जाएगा। और इसके तहत आरक्षित श्रेणी के भीतर अनुसूचित जातियों को 10 से 12, ओबीसी को पूर्व के 14 परसेंट के बजाय 27 परसेंट आरक्षण और अनुसूचित जनजातियों को पूर्व के 26 से बढ़ाकर 28 परसेंट और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को 10 परसेंट का कोटा प्रदान किया जाएगा। एक है झारखंड स्थानीय व्यक्ति विधेयक 2022। इसका उद्देश्य स्थानीय निवासियों को उनकी भूमि पर नदियों, झीलों, मत्स्य पालन की स्थानीय विकास में उनकी हिस्सेदारी में, स्थानीय पारंपरिक और सांस्कृतिक तथा वाणिज्यिक उद्यमों में कृषि ऋणग्रस्तता पर अधिकार या कृषि ऋण का लाभ उठाने, भूमि रिकॉर्ड के रखरखाव एवं संरक्षण में या उनकी सामाजिक सुरक्षा के लिए और निजी और सार्वजनिक क्षेत्र में रोजगार में या राज्य में व्यापार और वाणिज्य के लिए कुछ अधिकार, लाभ या अधिमान उपचार प्रदान करना।
एक तरह से आप देखिए स्थानीय लोगों को तरजीह देना, ठीक है, कि ये नौकरियाँ इनके लिए आरक्षित है, ये सुविधाएँ इनके लिए आरक्षित है, बाहरी लोग इसका फायदा नहीं उठा सकते हैं। नौवीं अनुसूची में शामिल करने की आवश्यकता इस पर क्यों बात हो रही है? तो आप देखेंगे 77% आरक्षण वर्ष उन्नीस सौ बानवे की इंदिरा गांधी इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्धारित 50% की सीमा को पार करता है। जो इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ विवाद था, मामला था, जो फैसला था, इसमें कहा गया था कि 50% से अधिक आरक्षण नहीं हो सकता है और ये पहुँच चुका है कितना, 77%। तो आप देखिए नौवीं अनुसूची में अगर ये शामिल होता है तभी आप देखिए आगे बना रहेगा, मिलता रहेगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि यहाँ राजनीति इस तरह से हो रही है। अब मान लीजिए राज्य सरकार ने तो ये काम कर दिया, यहाँ से विधेयक पास करवा लिया, अब आप देखिए केंद्र सरकार पर निर्भर करता है। अगर केंद्र सरकार इसे नौवीं अनुसूची में नहीं डालती है तब राज्य सरकार को क्या मिल जाएगा, राजनीति करने का मौका मिल जाएगा कि देखिए हमने तो भाई कर दिया, अब वो केंद्र में बैठे जो लोग हैं वो नहीं कर रहे हैं, वो नौवीं अनुसूची में शामिल नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह की राजनीति होती है। और Supreme Court, देखिए सर्वोच्च न्यायालय की बात हो रही है तो Supreme Court की बात हो रही है, और Supreme Court आप सभी जानते हैं कि संवैधानिक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आपको मालूम होना चाहिए 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में 34 न्यायाधीश हैं, एक आपका मुख्य न्यायाधीश, 33 अन्य न्यायाधीश। और इसमें आप देखिए इनके सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। हालाँकि नौवीं अनुसूची में एक कानून रखने से यह न्यायिक समीक्षा से सुरक्षित हो जाता है, यानी कि आप देखिए कि न्यायिक समीक्षा से बाहर हो जाता है। और इससे पहले तमिलनाडु पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति शैक्षणिक संस्थानों में सीटों और राज्यों के तहत सेवाओं में नियुक्तियों या पदों का आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे ने राज्य सरकार में कॉलेजों और रोजगार में उनहत्तर परसेंट सीटें आरक्षित की थी। तमिलनाडु में आप देखेंगे कि उनहत्तर परसेंट आरक्षण है, लेकिन वो नौवीं सूची में शामिल है, इसलिए वो मान्य है। तमिलनाडु को देख लीजिए, चेन्नई इसकी राजधानी है तमिलनाडु की। और आप देखेंगे कि इसकी सीमा आंध्र प्रदेश हो, कर्नाटक हो, या फिर आप देखेंगे कि केरल से लगती है। यहाँ विधानसभा में दो सौ चौंतीस सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में अठारह सीटें हैं। और तमिलनाडु का क्षेत्रफल एक लाख तीस हजार अंठावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। आर एन रवि यहाँ के राज्यपाल हैं वर्तमान में, एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और इस तरह से अगर हम नौवीं अनुसूची में की बात कर रहे हैं अगर हम लोग, तो आप देखेंगे कि इस अनुसूची में केंद्र और राज्यों, राज्य कानून को शामिल किया जाता है और जिसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। और इसको सर, संविधान प्रथम संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे द्वारा जोड़ा गया था नौवीं अनुसूची को। और पहले संशोधन में अनुच्छेद अनुसूची में तेरह कानून जोड़े गए थे, वर्तमान में इसे दो सौ चौरासी विषयों को शामिल किया गया है।
और इसका गठन अनुच्छेद 31 बी द्वारा किया गया था और जिसे अनुच्छेद 31 ए के साथ सरकार द्वारा कृषि सुधार से संबंधित कानूनों की रक्षा करने और जमींदारी प्रथा को समाप्त करने के लिए लाया गया था। और जबकि अनुच्छेद 31 एक कानूनों के वर्गों को सुरक्षा प्रदान करना और अनुच्छेद 31 बी विशिष्ट कानूनों या अधिनियमों का संरक्षण करना करता है। और जबकि अनुसूची के तहत संरक्षित अधिकांश कानून कृषि भूमि के मुद्दों से संबंधित हैं, इसके अलावा सूची में अन्य विषय भी शामिल हैं। और अनुच्छेद इकतीस बी में एक पूर्वव्यापी संचालन भी है और जिसका अर्थ है यदि कानूनों को असंवैधानिक घोषित किए जाने के बाद नौवीं अनुसूची में शामिल किया जाता है तो उन्हें उनके प्रारंभ के बाद से अनुसूची में शामिल माना जाता है उस प्रकार वे कानून मान होंगे। अगर आप देखें कि कानूनी मान्यता चाहिए तो नौवीं अनुसूची में शामिल हो जाना चाहिए। हालाँकि अनुच्छेद इकतीस बी न्यायिक समीक्षा से बाहर है और सर्वोच्च न्यायालय ने अतीत में कहा है कि नौवीं अनुसूची के तहत भी कानून जाँच के लिए खुले होंगे यदि वे मौलिक अधिकारों या संविधान की मूल संरचना का उल्लंघन करते हैं। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि नौवीं अनुसूची में कहते हैं कि इसमें शामिल किया जाएगा तो न्यायिक न्यायिक जाँच से बाहर हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप सोचिए कोई ऐसा विषय है जो मौलिक अधिकारों और संविधान की मूल संरचना का उल्लंघन करता हो, अगर वो नौवीं अनुसूची में जोड़ा गया है तो वो न्यायिक समीक्षा हो सकती है उसकी। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। न्यायिक समीक्षा बिल्कुल हो सकती है अगर वो मौलिक अधिकारों और संविधान की मूल संरचना का उल्लंघन करता होगा तो। नौवीं अनुसूची और नौवीं अनुसूची के कानून और न्यायिक जाँच की बात करें तो यहाँ कुछ बात है, ये भी देख लीजिए। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर। न्यायालय न्यायालय ने गोकल गोलकनाथ फैसले को बरकरार रखा और भारतीय संविधान की मूल संरचना की एक नई अवधारणा पेश की और कहा कि संविधान के सभी प्रावधानों में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन वे संशोधन जो संविधान के सार या मूल ढांचे को निरस्त या समाप्त कर सकेंगे, जैसे जिसमें मौलिक अधिकार शामिल हैं, उनको न्यायालय द्वारा रद्द किया जा सकता है। यानी कि कहने का मतलब ये सीधा सा मतलब है कि आप मकान बना सकते हैं, मकान के ऊपर और आप लोग एक मंजिल बढ़ा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि आप लोग नीचे ही से गिरा दें। समझ रहे हैं आप लोग? तो मूल ढांचे को ना प्रभावित करते हो संविधान के। वामन राम राव बनाम भारत संघ उन्नीस सौ इक्यासी, इस महत्वपूर्ण निर्णय में सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि वे संशोधन जो 24 अप्रैल 1973 से पहले संविधान में किए गए थे और जिस तारीख को केशवानंद भारती में निर्णय दिया गया था वैध और संवैधानिक हैं, लेकिन जो निर्दिष्ट तिथि के बाद किए गए थे उन्हें संवैधानिकता के आधार पर चुनौती दी जा सकती है। I R को एहलो बनाम तमिलनाडु राज्य 2007 और यह माना गया था कि प्रत्येक कानून को अनुच्छेद 14, 19 और 21 के तहत परीक्षण किया जाना चाहिए यदि यह अप्रैल 24 अप्रैल 1973 के बाद लागू हुआ है। और इसके अलावा आप देखेंगे कि न्यायालय ने अपने पिछले फैसलों को बरकरार रखा और घोषित किया कि किसी भी अधिनियम को चुनौती दी जा सकती है। न्यायपालिका द्वारा जांच के लिए खुला ही यदि संविधान की मूल संरचना के अनुरूप नहीं है। और साथ ही यह भी कहा गया है कि यदि नौवीं अनुसूची के तहत किसी कानून की संवैधानिकता वैधता को पहले बरकरार रखा गया है तो भविष्य में इसे फिर से चुनौती नहीं दी जा सकती है। आगे की राह क्या हो सकती है, इसे भी देख लीजिए। तो आरक्षण आवश्यक है, लेकिन कार्यपालिका या विधायिका द्वारा किसी भी आकस्मिक अथवा तर्कहीन नीतिगत पहल को बढ़ावा देने से रोकने के लिए न्यायिक समीक्षा का भी प्रावधान होना चाहिए। और इस विषय पर विभिन्न हितधारकों को शामिल करके आरक्षण नीति में किसी भी खामी या कमी को दूर किया जाना चाहिए। और अभी आवश्यकता है कि आरक्षण नीति को खत्म करने या सीमित करने संबंधी किसी निष्कर्ष पर पहुंचने के बजाय इस विवादास्पद नीति पर एक तर्कसंगत रूपरेखा विकसित की जानी चाहिए। और जो 103वां संविधान संशोधन हुआ था ना 2019 में, ये चुनाव के पहले हुआ था, 10% आरक्षण की व्यवस्था सामान्य वर्ग के जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं उन्हें दिया गया था। और 2019 में आप देखिए चुनाव, लोकसभा चुनाव से पहले तो किसी भी राजनीतिक पार्टी ने इसका विरोध भी नहीं कर पाया था। अगर आप सोचिए कि उस समय भी कोई विरोध करता तो बोल देते ये सामान्य विरोधी है, ये जनरल कैटेगरी के विरोधी है, तो कोई भी पार्टी इस तरह की दुश्मनी नहीं ले सकती थी। तो संविधान के अनुच्छेद 15 में 15 छः जोड़ा गया था और 16 छः जोड़ा गया था 103वें संविधान संशोधन के तहत। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जब आरक्षण की कहीं बात होती है और इस तरह के क्वेश्चंस आप देखिए आपकी मुख्य परीक्षा में भी पूछ लेते हैं और निबंध लिखने के लिए आ जाता है, तो बड़ा न्यूट्रल होकर सोचा करिएगा। आप मान लो चला कि एक तरफा आप सोचने लगे, इसके पॉजिटिव पॉइंट बताने लगे, हो सकता है आप नेगेटिव पॉइंट बताने लगे, तो बड़ा न्यूट्रल होकर सोचना होगा। इसके पॉजिटिव पॉइंट ध्यान रखिए, नेगेटिव पॉइंट ध्यान रखिए, अपना भी विचार उस पर रखिए। और जिस तरह से आप लोग आंसर लिखते हैं ना उसी तरह से। और ये बड़ा जटिल मुद्दा भी है। और चलिए और बताइए किसी मुद्दे पर बात करनी हो तो, ठीक है।